नमस्ते फ्रेंड्स तो देखिए आज क्या हम लोग देखेंगे कहां पर हमारा रेजिस्टेंस बन गया ठीक है यहां पर देखिए साइकोलोजिकल रेजिस्टेंस क्या होते हैं हम लोग सभी जानते कि 500 के जो जोन होता है वही एक साइकोलोजिकल जोन होते हैं जैसे कि 44,000 एक किवं हुआ, इतना बड़ा कुण हुआ देखिए एक उतना इतना अच्छा जोन था जहां पर बार-बार-बार क्या कर रहाता कि यहां पर सब भासा हुआ था, तो इसके बाहलोग बार-बार बाता है यही कि 44,000 220 इसको तोड़ने के बाद एक बहुती बड़ा movement आ सकते हैं यह हम लोग बार-बार कोशिस किया और बोला भी देखे उसके तोड़ने के बाद क्या हुआ बहुती बेहतर एन एक movement आ गया उसके बाद movement कहाँ तक हो सकते हैं यहां तक मतलब 45,000 55 तक यह हमारा movement बन सकता है यहां तक जा सकता है ठीक है जब एक closing basis पर close कर दिया है तो call भी है इसके उपर close कर दिया तो उसके वहां तक जा सकते हैं चले आप देख लेते हैं आज क्या से हम लोग trade किया देखे पहले क्या किया trade सब कुछ हम लोग दी मतलब दिखाता हूँ आपको ठीक है ना तो क्या हुआ देखे हम लोग पहले कहाँ पर trade लिया देखे यहाँ पर हम लोग trade लिया यह हमारा एक strategy है डो doctor option trader का एक base strategy है तो आप लोग चाहे भी ले सकते है ठीक है तो देखे यहाँ से कहा तक गया मतलब 150 का price सीधा के सीधा 500 तक हमारा गया तो यही आपको कोशिस करना चाहिए ऐसे ही आपको trade लेना चाहिए नहीं ले सकते हैं तो मत लिजी लेकिन आपको trade करना है तो ऐसे ही आपको trade करना चाहिए तो यहाँ पर बोला यहाँ पर जाईए यहाँ पे जाई है यहाँ पे जाई है तकहलं भी आपको बोला कि नहीं आपको profit book कर Japan पर आपको profit book करना नही तो यहाँ पर कर लोगी स्ट्राइजी है तो यह आपको ब्राइज देना पड़ेगा उसके बाद ए स्ट्राइज आपकेChar dery अटा जाएगा। ठीक है ना चली आप देखते हैं कहां पर क्या क्या देखा हम लोग देखें काल क्या ट्रेड कर सकते हैं आप लोग देखते हैं ठीक है पहले यह देखिए हम लोग यहां पर बोला था ट्रेड करने के लिए यह जो ब्रेक आउट हुआ उसके बाद देखें यहां तक गया यहा कॉंटिटी ट्रेड किया क्यों 44,222 जब निक्ला यहाँ पे हम लोग एक बड़ा क्वांटिट का ट्रेड किया हम लोग चले देख लेते काल क्या हो सकते है यहाँ पे रेंज करके जब यह निकलेगा ना तब एक बड़ा मौब आ सकते है कहाँ पे 44,500 के बाद यह रुखने के पहला टार्गेट होगा ओहोगा 44,000 655 सेकेंड जो टार्गेट होगा ओहोगा 44,000 744 हमारा थार टार्गेट होगा 44,000 8666 यहां तक हमारा टार्गेट जा सकते है यहां तक हमारा टार्गेट जा सकते है तो इसके उपर आपनों कोसिस कीजी देखें यहां पर क्या हो सकते है यहां पर जाके फिर यहां पर यह होने के बाद एक breakdown आ सकते है जो यहां तक लेके आ सकते है यह एक बहुती ब्यातरिन एक support zone होगा यह जो zone होगा यह support zone होगा क्यूं होगा इसको तोड़ने की बाद ही हमारा जो moment आया तो इसको तोड़ने की यहां पर आके एक support ढूंड सकते हैं यहां पर फिर से buy on div में हम लोग buy कर सकते हैं थिक है अब लोग चाहे तो यहां पर आके आप लोग buy on div में buy कर सकते हैं उसके बाद देखिए आपको काल क्या हो सकते है ग्याप आप मिल जाए तो यहां पर एक range ढूंड ना range ढूंडने के बात जहां पर भी आपको range मिला तो यहां पर आप लोग trade कर सकता है और gap down मिल जाए तो यहां पर courses करना कि buy करने के क्योंकि यहां पर range बनाखने के बाद काल एक better day हो सकता है क्योंकि काल expiry date है तो आप लोग चाहे तो लिंक जो है link पे जाके आप लोग open कर सकते हैं और open करने के बाद हमारा private telegram group में आप लोग join कर सकते हैं ठीक है तो चाहे तो आप लोग यह सब कर सकते हैं और like करके जाए वीडियो को 50 like का उमीद है आप लोगों के मतलब आप लोगों से और आप लोग चाहे तो हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल बटन को जोड़ दबाद दीजिएगा तो साथ वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो अगर लाइक कर दिए दोस्तों को सेयर कीजिए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमरे चनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा थैंक्यू बारे